हेलो दोस्तो दा अल्टीमेट इंडिया में आपका स्वागत है तो दोस्तो आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के एक बहुती महतपून शहर अलीगड के बारे में तो दोस्तो अलीगड के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को दोस्तो अलीगड उत्तरप्रदेश के अलीगड डिस्टिक्ट में पढ़ता है अलीगड अपने एजुकेशनल इंस्टिट्यूट्स के लिए जाना जाता है जैसे कि दुनिया की जानी मानी यूनिवसिटी अलीगड मुस्लिम यूनिवसिटी अलीगड का इतिहास बहुती पुराना है महाभारतकाल से इसका इतिहास है ये माना जाता है कि पहले अलीगड का नाम महाभारतकाल में कौशाम भी हुआ करता था अलीगड शहर बैटल अफ अलीगड के लिए भी जाना जाता है जो की फ्रेंच और ब्रिटिश के बीच में हुआ था अलीगड का प्राचीन नाम कोल था कोल जो की वहाँ के ओरिजिनल ट्राइब्स के उपर रखा गया था कुछ लोग मानते हैं कि वहाँ के एक डैत्ते राजा थे उसके नाम पर भी अलीगड का नाम कोल रखा गया था मुगल बादशा इवराहिम लोदी के टाइम पे अलीगड के गवर्नर मुहम्मद ने एक फोर्ट बनाया था जिसका नाम रखा था कोल वो आज अलीगड फोर्ट के नाम से फेमस है अलीगड फोर्ट आज अलीगड का एक मेजर टूरिस्ट डेसिनेशन है अलीगड का नाम अलीगड से पहले मुहमद गड़, साबित गड़ और रामगड रखा गया था और finally फिर decide किया गया कि यहां का नाम अलीगड रखा जाएगा अलीगड एक educational hub के साथ साथ एक commercial hub भी है मुखल टाइम से ये commercial hub रहा है और अभी भी अलीगड अपने तालों के लिए और brass के items के लिए जाना जाता है अलीगड फोर्ट के इलावा अलीगड में घूमने के लिए कई सारे museums भी है जैसे कि सर सायद Academy Museum, चाचा नहरू ग्यान पोश्ट और हकीम कारम हुसान Museum अलीगड में जामा मस्जित, खिरिश्वर टेंपल और तीटधा मंगल यतन आप घूम सकते हैं जो की जैन टेंपल है अलीगड में इंडिया की सबसे बड़ी library भी है, मौलाना आजाद library ये इंडिया की सबसे बड़ी तो है ही, एशिया की सेकिंड सबसे बड़ी library भी है अलीगड के पास आप नागलिया विलेज भी जा सकते हैं, जहां आपको rare animal species, black deer भी देखने को मिलेगी अगर आप by train अलीगड जाना चाते है, तो अलीगड में पूरे इंडिया से हर train आता है अलीगड जंक्शन पे पर दोस्तों अगर आप by air जाना चाते है, तो सबसे nearest airport है न्यू डेली airport जो की अलीगड से 147 km की दूरी पर है तो दोस्तों और ऐसे इंडिया के बारे में जानने के लिए सबस्क्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें इस वीडियो को, शेर करें इस वीडियो को और कमेंट करें इस वीडियो पे जैहिन दोस्तों